Hello everyone, welcome to wifistudy changing the way of learning. स्वागत है। Hello everyone, welcome to wifistudy changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइज, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह आठ बजे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन है जो कि होता है, लेकिन अभी आने वाले दस दिनों के लिए ये आठ बजे वाला सेशन मैं सुबह छः बजे आप लोगों के लिए लेके आया हूँ, ताकि आपके current अफेयर सेशन के अंदर किसी भी तरीके से कोई प्रॉब्लम ना आए और आप इंडिया का best current affair session best newspaper के साथ में उसको अच्छी तरीके से डिटेल के अंदर है जो कि पढ़ सकें। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है, आज है ट्वेल्थ ऑफ march, तो 12 march के हमारे जो न्यूज़पेपर हैं वो सारे के सारे हम लोग कवर करने वाले हैं। ठीक है गाइज, तो चलिए उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग जाग गए होंगे। मुझे मालूम है बहुत सारे लोग जागे भी नहीं होंगे। अफेयर सेशन बेस्ट न्यूज़ है ना, मैंने वैसे बोला था, लेकिन अभी आठ बजे का इसके अंदर टाइमिंग हो रखा था तो मैंने उसको वैसे चेंज किया, लेकिन मेरे को लगता है कि मेजरली लोगों को यही पता होगा कि आठ बजे होगा ये सेशन, क्योंकि पिछले छः साल से ये अपनी क्लास आठ बजे हो रही है और पहली बार ऐसा हो रहा है कि मेरे ख्याल से कि हम लोग छः बजे जो है इस क्लास को कवर कर रहे हैं, है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये सारे के सारे इंडिया के न्यूज़पेपर हैं। अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं और तो आप इस सेशन को रेगुलर देख सकते हैं। चलिए ठीक है, तो सबसे पहला सवाल जो कि मैंने कल आपको दिया था वो देखेंगे, उसके बाद में कोट ऑफ द डे देखेंगे, उसके बाद में सारे के सारे न्यूज़पेपर देखेंगे, उसके बाद में आज के दिन इतिहास में क्या हुआ, फन फैक्ट, पांच वोकेबलरी द हिंदू से और क्विज है जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए, तो कल मैंने आपसे सवाल पूछा था M C X S X क्या है, तो ये क्या है, एक स्टॉक एक्सचेंज है। सी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब होगा। मैंने आपसे पूछा था कि करेक्टली मैच करना था, तो इसमें से सेकंड और थर्ड बिल्कुल सही था। बी मैसेंजर मैपिंग और इन्वेस्टिगेटिंग द मरकरी एक सेट स्पेसक्राफ्ट है, और वो अगर वन और टू क्या है, ये आउटर सोलर सिस्टम को बनाया गया है। चलिए नेक्स्ट है, और जो कि मैंने आपसे पूछा था आर्टिकल को लेकर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, अगर जो कई बार ऐसा होता है ना कि एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी बहुत ज़्यादा अनकंट्रोल्ड पावर ले लेती है, तो आर्टिकल 14 के अंदर दोस्तों इसको कवर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने आपसे नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन को लेकर पूछा था, जिसमें आपका पहला और दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही था, है ना, जिसके अंदर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज के लिए बात करी गई और सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाने के लिए बात करी गई थी, तो ये आपका यहाँ पे सही जवाब था। ठीक है गाइज, चलिए तो आगे बात करते हैं। आप देख सकते हैं ये सारे के, अगर अनअकैडमी में आपको कोई प्लस कोर्स लेना है तो आप ले सकते हैं। इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर की सारे एग्जाम की क्लासेस चल रही हैं। आपको बी एच यू टेन यूज़ करना है, आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा और जो भी लेटेस्ट ऑफर्स हैं वो सब आपको मिल जाएंगे, या फिर भुवनेश टेन भी आप काम में ले सकते हैं। आपको UPSC, PCS, defence, banking, SSC, okay, आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे गोल सेलेक्ट करना है।
गोल सेलेक्ट कर सकते हैं आप 40 प्लस एग्जाम के लिए, प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे, 12 या 24 मंथ पे, और बी एच यू टेन है जो कि आपको यहाँ पे लगाना है। ठीक है, अगर आप जॉब करते हैं तो smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके वॉलंटियर भी बन सकते हैं और साथ में एक बच्चे को पाँच सौ रुपये पर मंथ में एजुकेशन भी दे सकते हैं। इसकी आपको पूरी रिसीट, रिपोर्ट कार्ड सब आपको मिलेगी। और साथ में अनअकैडमी सिविल सर्विस चैंपियनशिप में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। 27 मार्च तक रेफरल कोड लगाइएगा बी एच यू टेन। चलिए आज का कोट ऑफ द डे देखते हैं। Successful man is a one who can lay firm foundation with the bricks others have thrown at him. कुल मिला के एक सक्सेसफुल आदमी वो होता है जिसके ऊपर कितने भी पत्थर फेंके जाएं, उन पत्थरों से वो क्या बना लेता है, अपने रास्ते बना लेता है। आप सभी को मालूम ही है कि सक्सेस तभी मिलती है तब दुनिया के द्वारा कितना ही क्रिटिसाइज, क्रिटिसिज्म जब आता है, हम उसको झेलते हैं, सुनते हैं, निकालते हैं एक कान से, और हम लोग हमारे काम के ऊपर फोकस करते हैं। दुनिया आपको बहुत कोसेगी, दुनिया आपको बहुत नकारा बोलेगी, दुनिया आपको बहुत अपोजिशन करेगी, आपको बोलेगी ये मत करो, वो करो, ऐसे मत करो, वैसे करो, लेकिन आपको करना किसका है, अपने मन का करना है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके दिल को पता होता है कि क्या सही है और क्या गलत है। ठीक है गाइज, चलिए ठीक है, चलो तो सबसे पहले बात करेंगे आज के द हिंदू के ऊपर। सबसे पहले तो दोस्तों अभी आपको मालूम है बीजेपी ने फोर इस टू वन का रेशियो है जो कि इलेक्शन में किया है, लेकिन फोर इस टू वन के रेशियो में प्रॉब्लम क्या है कि चार राज्यों में से दो राज्य के अंदर जो सीएम थे दोस्तों वो खुद ही इलेक्शन हार गए हैं, जैसे कि धामी साहब और बीरेन सिंह, है ना। अब इन दोनों का क्या होगा ये देखने का बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा आने वाले दिनों के अंदर, है ना। तो इसकी प्रॉब्लम को फिक्स है जो कि बीजेपी करने की कोशिश कर रही है। हालांकि ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, बहुत बार हो चुका है। ममता बनर्जी भी अभी लास्ट टाइम हार गई थी अगर मैं रिसेंटली बात करूँ तो, लेकिन वो वहाँ पे लीडर थी तो वो खुद बन गई वहाँ पे। लेकिन यहाँ पे कौन बनेगा सीएम ये देखने की बात है। पॉजिटिव शिफ्ट है जो कि यूक्रेन और रशिया के बीच में बातचीत के अंदर हुई है, ये पुतिन साहब के द्वारा बोला गया। और यहाँ पे दोस्तों क्या किया गया है, एनालिसिस किया गया है कि इस बार इलेक्शन कैसे बीजेपी या फिर आम आदमी पार्टी है जो कि यहाँ पे जीती है। ठीक है, देखिए प्रॉब्लम्स बहुत सारी थी बीजेपी के सामने इस वाले इलेक्शंस में, जैसे कि पेट्रोल के दाम बहुत ज़्यादा हो गए, डीजल के और गैस के। दूसरा बहुत बड़ा चैलेंज था अनएम्प्लॉयमेंट। तीसरा बहुत बड़ा चैलेंज था गवर्नमेंट एग्जाम। चौथा बहुत बड़ा चैलेंज था कोविड नाइन्टीन, ओके। और पांचवा बहुत बड़ा चैलेंज था इनकम्बेंसी, काफ़ी सारे लोग इधर उधर हैं जो कि मिनिस्टर छोड़ के चले गए थे। और छठा एक और लार्ज था चैलेंज था फार्मर प्रोटेस्ट। तो इतना लार्ज प्रोटेस्ट, इतने सारे प्रॉब्लम के बाद में भी कैसे फोर इस टू वन का रेशियो बीजेपी ने किया, उसका एनालिसिस यहाँ पे किया है। देखो आपके एग्जाम में कोई नहीं पूछेगा ये, लेकिन आपके बस बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए, आपकी नॉलेज के लिए मैं इसको कवर कर रहा हूँ, अदरवाइज और कुछ भी नहीं है इसके अंदर आपके एग्जाम से संबंधित। समझ गए। यहाँ पे देखिए पार्टी जो है वो मैटर करा गया है उत्तर प्रदेश के अंदर, है ना, उत्तराखंड में और पंजाब के अंदर। यहाँ पे पार्टी जो है वो ज़्यादा मैटर करती है कैंडिडेट से कंपेयर के अंदर, लेकिन गोवा में कैंडिडेट मैटर करते हैं। तो यहाँ पे द हिंदू के द्वारा सी एस डी एस और एक लोकनीति, सी एस डी एस जो है वो क्या है, सेंटर फॉर, ठीक है, ये सेंटर है, आ, इसका पूरा नाम है centre for studies of developing societies. तो इन्होंने एक पोस्ट पोल सर्वे है जो कि 2022 में अभी किया है इलेक्शन के बाद में, जिसके अंदर उन्होंने बताया कि जो ये हाई पॉपुलैरिटी है सेंट्रल गवर्नमेंट की, बिकॉज उनके वेलफेयर स्कीम की वजह से, उत्तर प्रदेश के अंदर उन्होंने जो रिलीजियस पोलराइजेशन किया है, इसके वजह से बीजेपी को विक्ट्री है जो कि उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और गोवा में देखने को मिली है। समझ गए। तो ये रिसर्च है जो कि यहाँ पे करी गई है। अब आप बोलोगे सर ठीक है, पोलराइजेशन वाला तो समझ में आता है, रिलीजन ग्राउंड के ऊपर बीजेपी बहुत खेलती है तो उसका फायदा उनको मिला है, लेकिन ये वेलफेयर स्कीम की कौन से बारे में बात कर रहे हैं? तो वेलफेयर स्कीम के बारे में बात करूं जो कि लोगों को बहुत मैटर भी किया है, वो है ये सारी स्कीम। आप देखिए 80% लोगों को फर्क पड़ता है फ्री राशन स्कीम से। सब्सिडाइज राशन की बात करें तो 60%। आपने देखा होगा कि फ्री राशन और सब्सिडाइज राशन को काफ़ी जो है वो अच्छी मार्केटिंग भी करी गई थी। मोदी जी ने अपनी फ़ोटो लगाई थी, योगी जी ने अपनी राशन के ऊपर ही फ़ोटो चिपका दी थी, तो वहाँ से काफ़ी मार्केटिंग करने में हेल्प मिली। किसान सम्मान निधि योजना जो है वो 57% लोग हैं जो कि है ना उनको मैटर करता है। उसके अलावा उजाला स्कीम 46%, हेल्थ केयर ट्रीटमेंट 30%। तो ये स्कीम जो है ना, मनी जो उनके अकाउंट में आता है स्कीम में 27%, ओके, घर बनाने के लिए 1.5 लाख रुपए मिलते हैं वो 21%। ये सारी स्कीम की अगर मैं बात करूं तो ये वेलफेयर स्कीम का बहुत बड़ा योगदान है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट की पॉपुलैरिटी के अंदर रहा है, है ना, जिसमें काफ़ी लोगों ने इसका वेटेज बताया है। तो ये कारण रहे जिसकी वजह से इस बार इलेक्शन के अंदर काफ़ी बड़ा एडवांटेज है जो कि यहाँ पे मिला है। ठीक है गाइज, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको एक बेसिक बेसिक अंडरस्टैंडिंग है जो कि हो गई होगी। और द हिंदू ने स्टेट वाइज एनालिसिस किया है, वैसे स्टेट वाइज एनालिसिस ब्रेकअप किया है, सर्वे किया गया हर राज्य के अंदर और वहाँ पे लोगों से पूछा गया कि उनके लिए क्या मैटर करता है। ओके, जैसे कि कोविड रिलेटेड डेथ की बात करें ना, तो पंजाब के लोगों को 50% लोगों को इससे फ़र्क पड़ा है और उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट को ब्लेम किया। उत्तर प्रदेश में सिर्फ 1/3 लोगों ने ही जो है इस चीज़ को लेकर ब्लेम किया और उत्तराखंड में भी 1/3 लोगों ने ही इसको लेकर फ़र्क माना।
अनएम्प्लॉयमेंट और प्राइस राइज पंजाब के दोस्तों बहुत बड़े वो रहे, इशू रहे, वहीं उत्तर प्रदेश के अंदर ये इशू नहीं रहे। तो ऐसे कई सारा डाटा है जो कि यहाँ पे बताया गया है। चलिए एक बार वीडियो को शेयर कर देना यार थोड़ी थोड़ी देर के अंदर अपने जितने भी ग्रुप के अंदर, क्योंकि बहुत लोग जो है है ना, जो अभी भी सो रहे होंगे तो उनको एटलीस्ट पता लग जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं जो कि है इंक्वायरी को लेकर। देखो रिसेंटली जो है वो क्या हुआ, कल पर कल की न्यूज़ आपने देखी होगी कि एक टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से एक्सीडेंटली दोस्तों हमारे यहाँ से ब्रह्मोस मिसाइल है जो कि जाके यहाँ से पाकिस्तान के ऊपर गिर गई। ओके, और ये बहुत बड़ा आपको मालूम है एक इशू है जो कि इंटरनेशनली भी बन गया और हमारे दोनों देशों के बीच में भी बना। तुरंत जो है वो इंडियन कमिश्नर को जो है वहाँ पे बुलाया गया, सम्मन किया गया और एक स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट है जो कि यहाँ पे ओवरऑल इस इंसिडेंट का दिखाया गया। तो जैसे ही ये बात पता लगती है कि पाकिस्तान के अंदर हमारी एक मिसाइल गिर गई तो बहुत बड़ा इशू और भी हो सकता था, लेकिन दोनों देशों ने काफ़ी मेच्योरिटी दिखाई इसके अंदर। हमने भी इसके अंदर अपॉलोजी जाहिर करी और हमने बोला कि ये एक रूटीन मेंटेनेंस की प्रॉब्लम था, हम एक मेंटेनेंस कर रहे थे, लेकिन एक टेक्निकल माल फंक्शन, माल फंक्शन का मतलब होता है गलती होना, ग्लिच होना, है ना, टेक्निकल की वजह से क्या हुआ, एक एक्सीडेंटली मिस फायरिंग है जो कि मिसाइल की हो गई। ओके, एक हाई लेवल की इंक्वायरी भी जो है वो Defence मिनिस्टर के द्वारा बिठाई गई है। इस इंसिडेंट को हमने डीपली रिग्रेटेबल बताया और हमने बोला कि अच्छा हुआ कि किसी का लॉस नहीं हुआ लाइफ का इस एक्सीडेंट के अंदर। तो अच्छी बात यह थी कि इसके अंदर कोई लॉस ऑफ लाइफ नहीं हुआ। अगर ये किसी ऐसी जगह पे गिर जाती जहाँ पे बहुत ज़्यादा पब्लिक होती तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती थी, है ना। और पाकिस्तान ने भी यहाँ पे बोला कि बहुत ही अनप्लेजेंट कंसिक्वेंसेस है जो कि ऐसे डेवलपमेंट के होते हैं, और सिविलियन प्रॉपर्टी जो है वो डैमेज हुई थी लेकिन लाइफ जो है वो रिस्क में नहीं आई, ये अच्छी बात है। ठीक है गाइज, तो surface to surface supersonic missile है, आप सभी को मालूम ही है, बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही तगड़ी मिसाइल है। तो ये जो है वो चली गई चालीस हज़ार फीट के एल्टीट्यूड के ऊपर जाने के बाद में जो है ये आ, जो है वो चली गई। और पाकिस्तान की जो है आर्मी ने उन्होंने भी कहा कि कोई मिलिट्री का इंस्टॉलेशन किसी भी आसपास की जगह में नहीं था, यानी कि मिलिट्री का एरिया में ये मिसाइल नहीं गिरी थी। ठीक है, और साथ में भारत को ऐसे मेजर्स जो है वो अपनाने चाहिए ताकि ऐसे इवेंट है जो कि भविष्य में ना हो, जिससे ह्यूमन लाइफ्स में या किसी को और प्रॉब्लम आ सके। आज आज अभी वैसे इंडियन मिशन जो है ना इस्लामाबाद के अंदर नहीं है, जो हाई कमिश्नर है वो प्रेजेंट के अंदर नहीं है। लास्ट जो थे वो अजय बिसारिया जी थे, जिन्होंने जिनको पाकिस्तान ने उस टाइम पे डाउनग्रेड कर दिए थे इंडिया के साथ में टाइज, जब हमने जम्मू एंड कश्मीर से स्पेशल स्टेटस हटाया था। ओके, तो फिर उन्होंने जो है वो ट्विटर पे कर कुरा के इस तरीके से जो है वो इन्फॉर्मेशन को आगे निकाला। ठीक है, और बड़ी बात यह है कि उसके अंदर कोई ज़्यादा बारूद नहीं थे, ज़्यादा सिर्फ एक एक मेंटेनेंस के तौर पे ही जो है वो उसको चेक किया जा रहा था।
समझ गए मेरी बात? तो अच्छी बात ये थी कि उसके अंदर ज़्यादा जितना नुकसान होना था वो नॉर्मली जितना होता है वो बिल्कुल भी नहीं हुआ, क्योंकि उसके अंदर बारूद, उसके अंदर एक्सप्लोजिव जो है वो बिल्कुल भी नहीं थे। ऐसा दुनिया में क्या पहले भी हुआ है या this is the first time कि ऐसा एक्सीडेंट हुआ है? ऐसा नहीं है दोस्तों, दुनिया में पहले भी ऐसे मिस फायरिंग कई बार हो चुकी है। जैसे कि 1982 की हारपून मिसाइल मिसफायर इंसिडेंट है जो कि आप देख सकते हैं, है ना। इसको होवसा मिसाइलेट भी नाम दिया गया था। वुप्स मिसाइल थी एक, एक अनइंटेंशनली डिस्चार्ज है जो कि हारपून मिसाइल हो गई थी दोस्तों डेनिश फ्रिजेट के द्वारा, जब वो ट्रेनिंग कर रहे थे 1982 के अंदर। 34 किलोमीटर इस मिसाइल ने ट्रैवल किया, है ना, और बाद में जाके ट्रीज के अंदर एक्सप्लोड है जो कि हो गई। और कई सारे कॉटेजेस वहाँ पे बने हुए थे, एक नियर बाय 130 बिल्डिंग थी आसपास के एरिया में, वहाँ पे डैमेज हो गई, लेकिन कोई ह्यूमन इंजरी देखने को नहीं मिली थी। इसी प्रकार से एक बार रशिया की क्रूज मिसाइल था, वो भी मिसफायर हो गया था और पैसिफिक में चला गया था। ओके, इसी प्रकार से आप देख सकते हो जर्मनी के वहाँ पर भी हुआ था, है ना। ये यूएसए का है, ये यूएसए की आप देख सकते हो। ओके, तो यहाँ पे इनका जो यूके ट्राइडेंट बैलिस्टिक मिसाइल है ये कोस्ट ऑफ फ्लोरिडा पे चला गया था। तो ऐसे कई बार मिसफायरिंग के इंसिडेंट जो है वो पहले भी देखने को मिले। इस बार जो है वो ये दोनों के बीच में पॉइंट में बीच में मिसाइल है जो कि देखने को मिली थी। ठीक है, चलिए ऑल राइट, चलो मतलब एक बार तो दुनिया को ऐसा लगा होगा कि इंडिया ने भी, जैसे रशिया ने यूक्रेन पे कब्जा कर लिया, इंडिया भी कि पाकिस्तान पे कब्जा तो नहीं करने वाला है। <laughs> एक बार तो सबको ऐसा ही लगा होगा 5-10 मिनट के लिए। तो जब ये पहली बार न्यूज़ ब्रेक हुई होगी तब तो एक बार तो सबको ऐसा लगा होगा। चलिए ठीक है, पाकिस्तान, एक बच्चा बोल रहा है पाकिस्तान वाले इंटरसेप्ट नहीं कर पाए। देखो पाकिस्तान इंटरसेप्ट नहीं कर पाएगा। पाकिस्तान की बात करें तो Pakistan is nowhere in the in present scenario. अगर आज की दुनिया की अगर मैं मिसाइल टेक्नोलॉजी की बात करूं या मिसाइल या Defence की बात करूं तो पाकिस्तान कहीं पर भी नहीं है। ओके, दुनिया के टॉप 10 कंट्रीज़ के अंदर भी नहीं है। जहाँ पे हम लोग टॉप 5 कंट्रीज़ में आते हैं वो टॉप 10 के अंदर भी नहीं है। एम टी सी आर जो है मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजिम करके एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि मिसाइल टेक्नोलॉजी का आपको देता है। उसमें हम लोग इंडिया मेंबर है उसका, समझ रहे हो, सोचिए काफ़ी बड़ी बात है। मिसाइल टेक्नोलॉजी के अंदर आपको काफ़ी एडवांटेज मिलता है यहाँ पे। पाकिस्तान उसका मेंबर नहीं है, उसको नहीं मिलता। और इंडिया और पाकिस्तान में कोई मुकाबला भी नहीं है। ये बात मेरे को बहुत ही ज़्यादा अच्छी नहीं लगती पर्सनली जब हम लोग पाकिस्तान से कंपेयर करते हैं, है ना। एक ऐसा देश जिसकी पॉपुलेशन, जिसका एरिया, जिसकी जीडीपी, है ना, सब कुछ देश से, हमारे देश से आधी से भी बहुत कम है, उसके साथ कंपटीशन हमें नहीं करना चाहिए। ओके, तो वो वाली बात है। अगर इंडिया पाकिस्तान के कल को आज के टाइम पे वॉर हो जाती है तो डेफिनेटली इंडिया को भी नुकसान होगा, 10 साल हम भी पीछे चले जाएंगे, 20 साल पीछे चले जाएंगे, लेकिन पाकिस्तान का इस दुनिया से नामो निशान मिट जाएगा। जो मैप होता है ना मैप, उसमें मैप में कहीं वर्ल्ड मैप में पाकिस्तान नज़र भी नहीं आएगा। ओके, इतना ज़्यादा डिफरेंस आज के टाइम पे इंडिया और पाकिस्तान के अंदर है, तो कंपेयर करने का कोई लॉजिक ही नहीं है। चलिए ठीक है, ऑल राइट, आगे बात करते हैं पेज नंबर पाँच की तरफ दोस्तों। यहाँ पे केरला के द्वारा बजट पेश किया गया, कई आंध्र प्रदेश के द्वारा बजट पेश किया गया, बहुत सारे राज्यों ने अपना अपना बजट है जो कि पेश किया है। यहाँ पे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो है कोविड ड्रग को लेकर, है ना, कोविड ड्रग को लेकर बात करेंगे। देखो इंडिया का फर्स्ट इंडिजीनियस कोविड ड्रग है जो कि जल्दी ही आने वाला है। अभी तो हम लोग वैक्सीन लगाते हैं, फिर अभी ड्रग भी आ जाएगा, गोली लोगे काम चल जाएगा आपका। फर्स्ट इंडिजीनियस ड्रग है कोविड नाइन्टीन को ट्रीट करने के लिए, वो जल्दी ही आने वाला है। इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट है जो कि देखने को मिले हैं। इसकी रिसर्च करी गई है Tata Institute for Genetic and Society के डायरेक्टर राकेश मिश्रा के द्वारा। इसका प्रोडक्ट का नाम क्या है? इसका नाम है विनकॉय, विनकोव नाइनटीन, ये नाम है जो कि इसको दिया गया है। किस किस ने मिलकर बनाया है? I C I S C S I R ने, centre for molecular and molecular biology, Hyderabad university और ठीक है, और एक सिटी बेस्ड बायो प्रोडक्ट कंपनी है वाई वी आई एन एस, इन्होंने मिलकर है जो कि इसको बनाया है। समझ गए मेरी बात? चलिए, तो ये जल्दी ही अवेलेबल हो जाएगा और है ना, ठीक है। तो ये इंडिया की क्या होगी, फर्स्ट इंडिजीनियस कोविड ड्रग है जो कि होगी। दुनिया के अंदर इसको लेकर काफ़ी काम चल रहा है आज के टाइम पे कि जल्दी से जल्दी जो है वो ड्रग आ जाता है कि वैक्सीन लगाने की जरूरत ना पड़े, है ना। चलिए ऑल राइट, एक बच्चा बोल रहा है सर प्रीति का नाम ले लो, बहुत स्ट्रगल कर रही है। हाँ भाई प्रीति, स्ट्रगल मत करो भाई, अपनी पढ़ाई करो। <laughs> चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर सात की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हो महाराष्ट्र के द्वारा बजट पेश किया गया है, वेस्ट बंगाल के द्वारा भी बजट पेश है जो कि यहाँ पे किया गया है। देखो मैं आपको किसी भी राज्य का बजट पेश होता है और उसमें कोई भी नई स्कीम, कुछ नया ऐड एड ऑन होता है ना, तो मैं आपको साथ में डिस्कस करता हूँ, क्योंकि उसके बारे में सवाल स्पेसिफिकली पेपर में पूछ लेता है। अगर आप किसी भी स्टेट के, फॉर एग्जाम्पल अगर आप महाराष्ट्र से बिलोंग करते हो तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप महाराष्ट्र का करंट बजट को पढ़ के जाना अपने महाराष्ट्र के एग्जाम के लिए। केरला से बिलोंग करते हो तो केरला के बजट को पढ़ के जाओ, इकोनॉमिक सर्वे को पढ़ के जाओ, अगर आपको कोई केरला का एग्जाम क्रैक करना है तो बहुत ही ज़रूरी है। नेशनल लेवल पे अगर मैं बात करूँ तो नेशनल लेवल पे जो इम्पोर्टेंट बनता है वो सिर्फ इतना बनता है कि कौन सी स्कीम हमारे लिए महत्वपूर्ण है। अब जैसे देखो महाराष्ट्र के बजट की बात की जाए, है ना, तो यहाँ पे फाइव पॉइंट डेवलपमेंट की बात करी गई, पंचश्रुति के बारे में बात करी गई, पंचश्रुति, सूत्री, पंचसूत्री मतलब पाँच पॉइंट का डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है। Agriculture, health, human resource, transport, industry sector. और यहाँ पे डेफिशिट चौबीस हज़ार करोड़ का है, चार लाख करोड़ रुपए तीन साल के अंदर ये खर्चा करेंगे और सवा लाख करोड़ के आसपास है जो कि प्रपोज किया गया है इस बार। और टोटल का अगर बात करें तो साढ़े छः लाख करोड़ के आसपास का बजट पेश किया गया, जिसमें से पौने छः करोड़ के आसपास है जो कि ये कमाएंगे, है ना। और एटीन परसेंट ठीक है, जो कि इनका जीडीपीएस है, स्टेट का जीडीपी का प्रोडक्ट है। अब देखो यहाँ पे पूरे में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है ना वो सिर्फ एक ही है, इंद्रानी मेगा सिटी प्रोजेक्ट आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा, इंद्रायणी मेडिसिटी प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट क्या है कि 300 एकड़ के अंदर पुणे सिटी के पास में बनाया जा रहा है, जिसमें हॉस्पिटल्स होंगे, सेंटर्स होंगे, मेडिकल रिसर्च होगा, फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग होगी, फिजियोथेरेपी के सेंटर्स होंगे, ये सारे सेंटर्स होंगे। ये वाली न्यूज़ है, आपसे पूछेंगे इंद्रायणी मेडिसिटी कहाँ पे बनाई जा रही है, बाकी कुछ भी इसके अंदर इंपॉर्टेंट नहीं है। Lata Mangeshkar international college of music and museum भी बनाया जा रहा है मुंबई यूनिवर्सिटी के कैंपस के अंदर, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं रशिया को लेकर न्यूज़ है। रशिया ने भारत को और ऑयल है जो कि ऑफर किया है, और वो भी डिस्काउंट के अंदर। एक दो दिन पहले भी हमने पढ़ा था, कल भी दोस्तों रशिया के द्वारा स्टेटमेंट आया कि क्यों इतने महंगे के अंदर खरीद रहे हो, मैं दे रहा हूँ ना यार आपको यहाँ पे डिस्काउंट के अंदर, क्या प्रॉब्लम आ रही है। देखो रशिया के लिए प्रॉब्लम क्या है कि रशिया के जो दो रूट थे बड़े वाले, एक तो यूरोप के जहाँ पे तेल दिया करता था और एक यूएसए के। यूएसए ने तो टोटली बैन लगा दिया है और यूरोप भी पार्शियली जो है वो क्या लगा रहा है, बैन लगा रहा है। हालांकि यूरोप के अंदर देखो क्या रशियन तेल की डिमांड ज़्यादा है, इसीलिए है ना, इसीलिए यूरोप की कई सारी कंपनीज ने, यूरोप ने भी क्या किया है कि रशिया की कुछ कंपनीज को अलाउ किया है जो कि इनको तेल देती है ताकि उनके साथ में तेल ले सके। लेकिन यूएसए ने दोस्तों पूरी तरीके से बैन लगा दिया गया है। और इसके अलावा सिर्फ तेल के ऊपर ही नहीं, आपकी जो वोदका <laughs> ठीक है, फिश, जो आपके फिश के जो प्रोडक्ट होते हैं खाने पीने के, उनके ऊपर भी लगा दिया गया है। यूएसए वाले वोदका नहीं पी पाएंगे अब। क्यों नहीं पी पाएंगे? क्योंकि वोदका दोस्तों <laughs> अब यूएसए में नहीं मिलेगी, क्योंकि वोदका रशिया से आती है, समझ गए। तो आज के टाइम पे 139 डॉलर पर बैरल के आसपास है जो कि ये रेट पहुंच चुकी है। तो ये रशिया बोल रहा है कि मैं आपको 100 डॉलर पर बैरल के आसपास दे दूंगा यार, मेरे से ले लो। प्रॉब्लम क्या है कि हम लोग नहीं ले सकते, क्योंकि पहले ईरान के ऊपर भी जब बैन लगाया था तब हमने ईरान से भी नहीं लिया था, क्योंकि पूरी दुनिया रशिया को आइसोलेट करने की कोशिश कर रही है। यूएसए है ना, 7 लाख बैरल का तेल है जो कि लेता है रशिया से यूएसए। अब ये खराब पड़ा है, ये जो है ना इनको जुगाड़ देखना है इसको बेचने का, समझ गए मेरी बात। वैसे ही यूरोपियन यूनियन की बात करें तो ये 4.5 मिलियन बैरल पर डे के आसपास है ना ये लेती है। तो ये 7 लाख बैरल कहाँ पर बेचना है, ये जुगाड़ है जो कि रशिया कर रहा है।
ठीक है, चलिए उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब इंडिया के ऊपर एक क्या कॉल लेते हैं हम लोग, सस्ते में तेल खरीदते हैं या फिर यूएसए के साथ में जाके रशिया को के बैन को आ, हम लोग एक्सेप्ट करते हैं या कोई मिडल का तरीका निकालते हैं, ये आने वाले दिनों के अंदर ही पता लगेगा। अब इलेक्शन हो चुके हैं, सरकार भी जीत चुकी है, तो पेट्रोल के दाम भी जल्दी ही बढ़ते हुए आप लोग देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि अभी फ्रीज जो कर रखा था इलेक्शन की वजह से वो दस तारीख को ख़त्म हो गया। ठीक है, हनी सिंह से ले लो चार बोतल वोट का <laughs> काम उनका रोज का है। <laughs> चलिए आगे बात करते हैं, जो कि हम लोग ये बात करेंगे स्टार्टअप्स को लेकर, पेटीएम को लेकर, इनके बारे में बात करेंगे, क्योंकि पेटीएम के हालात दोस्तों और ख़राब से ख़राब होते जा रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो आरबीआई ने दोस्तों पेटीएम के ऊपर जो है वो बार लगा दिया है। बार का मतलब रिस्ट्रिक्शन लगा दिया है कि वो नए कस्टमर ऐड नहीं करेगा, समझ गए। ऑडिट ऑफ पेमेंट के लिए दोस्तों बोला है उसके आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर। शुरुआत से पेटीएम कंपनी मेरे को कभी पसंद नहीं आई यार, मैंने आपको पहले ही बोला था पेटीएम के जो बाईस सौ रुपये जो आए थे ना, इक्कीस सौ रुपये जो इसको स्टॉक्स के आए थे, तब मैंने आपको स्टार्टिंग में मना कर दिया था, याद होगा आपको कि मत लेना, बहुत ज़्यादा ओवर प्राइज्ड है। अब देखो जिन्होंने इक्कीस सौ में इसके आईपीओ के टाइम पे इसके शेयर खरीदे ना, आज उसके वन थर्ड हो चुके हैं। आज की वैल्यू उसकी चल रही है साढ़े सात सौ के ऊपर। सोचो कितना नीचे चला गया बेचारे, जिन लोगों ने पेटीएम से पैसा लगाया था उनके क्या हालत हो गए होंगे, है ना। इन्होंने अभी रिसेंटली क्या किया, आरबीआई ने पेटीएम के ऊपर एक करोड़ रुपए का फाइन भी लगाया है, क्योंकि उन्होंने गलत इन्फॉर्मेशन दी आरबीआई को। नए अकाउंट ओपन करने के लिए, वॉलेट ओपन करने के लिए आरबीआई ने बैन लगा दिया है। शोकेस नोटिस भी जारी किया है ताकि, है ना, banking के ऑम्बुड्समैन ऑफिस के द्वारा। तो ये सब प्रॉब्लम है जो कि अभी पेटीएम में देखने को मिली है। पावर यूज़ करिए सेक्शन पैंतीस से banking रेगुलेशन एक्ट 1949 के माध्यम से आप किसी भी पेमेंट bank के ऊपर ये ऑर्डर दे सकते हो रेगुलेटरी पावर के द्वारा कि वो अपना आगे काम नहीं करेगा। ऑडिट का दोस्तों यहाँ पे रिसेंटली ऑर्डर है जो कि दिया है, ठीक है, जिसके आईटी ऑडिटर्स जो है उनके द्वारा रिपोर्ट है जो कि बनाई जाएगी। देखो पेटीएम bank की बात करें, विजय शेखर शर्मा जी के द्वारा स्टार्ट किया गया था, और जो चाइना का एंट ग्रुप है, जापान का सॉफ्ट bank है, इनका पैसा इसके अंदर बहुत लगा हुआ है। तीस करोड़ इसके मिलियन वॉलेट्स हैं, साठ छः करोड़ इसके अकाउंट्स हैं जो कि आज के टाइम पे देखने को मिलते हैं। ठीक है, चलो यहाँ पे देखोगे पिछले काफ़ी टाइम से, दो तीन साल से है ना, बहुत ज़्यादा टफ कंपटीशन पेटीएम को देखने को मिला है। पांच यूपीआई ऐप अगर पिछले साल की अगर मैं बात करूँ तो आप देखोगे फ़ोन पे से 42% लोगों ने पे किया है, गूगल पे 36% ले, लेकिन पेटीएम का मार्केट शेयर गिर के 14-15% के ऊपर आ गया है। तो ये पेटीएम के लिए बहुत ही नुकसानदायक रहा। यहाँ पे देखो आप फ़ोन पे कैसे ऊपर की तरफ जा रहा है, गूगल पे भी ऊपर की तरफ, नीचे तीसरे नंबर पे देखो पेटीएम की जंप कोई ज़्यादा नहीं है अगर मैं पिछले दो साल की 20 और 21 की बात करूँ तो।
ठीक है, चलिए यहाँ पे आप देख सकते हो अभी आईपीओ जिस तरीके से इसका गिरा है ना, उसकी वजह से जो बाकी स्टार्टअप्स है उनके ऊपर भी दोस्तों टाइटर वैल्यूएशन स्क्रूटनी है जो कि अभी सेबी लगाना चालू करेगा। क्योंकि अगर यार इस तरीके से स्टार्टअप, जोमेटो का हाल भी ख़राब है, पेटीएम का हाल भी ख़राब है, है ना, तो अगर जो ये स्टार्टअप्स आ रहे हैं जो कि लॉस मेकिंग है उसके बाद में भी आईपीओ लेके आ रहे हैं, लोग पैसा लगा रहे हैं विदाउट नॉलेज के, तो ये एक प्रॉब्लम है। और अगर इस तरीके से आईपीओ नीचे गिरते रहेंगे तो भारतीय मार्केट से लोगों का भरोसा उठ जाएगा। तो इसीलिए ज़रूरी है कि सेबी इसके ऊपर टाइटर वैल्यूएशन स्क्रूटनी लगाए। ठीक है गाइज, और जिस तरीके से नॉन फाइनेंशियल डाटा की ऑडिट जो है वो भी करने के लिए सेबी ने पेटीएम को दोस्तों बोला है। ठीक है, तो काफ़ी क्रिटिसिज्म है जो कि पेटीएम का इस आईपीओ के बाद में देखने को मिल रहा है। चलिए आगे बात करते हैं। आईआरडीएआई के नए चीफ है जो कि अपॉइंट किए गए हैं, जिनका नाम है दोस्तों देबाशीष पांडा को chairman insurance regulatory and development authority of India का बनाया गया है। एक हमारी कैबिनेट कमेटी होती है जिसके प्रधानमंत्री हेड होते हैं, उनके द्वारा ये अपॉइंटमेंट किया जाता है। तीन साल के पीरियड के लिए इनको अपॉइंट किया गया है। हैदराबाद में हेडक्वार्टर आईआरडीएआई का, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को ये रिपोर्ट करते हैं। 1999 के अंदर बना था और इंश्योरेंस को रेगुलेटरी अथॉरिटी है, जैसे स्टॉक एक्सचेंज की सेबी है ना, उसी प्रकार से। ठीक है, चलो स्क्रूटनी होता है जब आप किसी की जांच पड़ताल करते हो अच्छे तरीके से, उसको कहते हैं, है ना। चलिए, एक बच्चा पूछ रहा है कि सर सुबह छः बजे क्लास क्यों हो रही है? सुबह छः बजे क्लास इसलिए हो रही है क्योंकि मैं भी हूँ लंदन के अंदर, इंग्लैंड में, और यहाँ पे टाइम हो रहा है एक बज रहे हैं अभी रात के, सुबह के एक बज रहे हैं। ठीक है, इसीलिए आपके वहाँ पे साढ़े छः बज रहे हैं। और मैं नहीं चाहता कि यार आपकी करंट अफेयर की क्लासेस किसी तरीके से छूटे, इसलिए रात को एक बजे यहाँ पे क्लास ले रहा हूँ। ठीक है, डेढ़ दो बजे तक ख़त्म कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं आपको चाहता हूँ कि आप इंडिया के हर एक एग्ज़ाम के अंदर जो है वो अच्छे से स्कोर करें, आपको हर चीज़ की नॉलेज जो मिलती रहे, आपका डे टू डे डेवलपमेंट होता रहे, वो मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैं चाहता नहीं हूँ कि कोई भी दिन का करंट अफेयर आप लोगों के लिए मिस हो। अगर मैं किसी दिन बहुत ही ज़्यादा ऑक्यूपाइड होता हूँ या ट्रैवल कर रहा होता हूँ, मतलब फ़्लाइट में होता हूँ, तभी पॉसिबल होता है कि मैं आपका सेशन नहीं ले पाता। अदरवाइज़ दुनिया के किसी भी कोने में हूँ, मैं हमेशा आप लोगों के लिए सेशन कंटिन्यू करता हूँ। यहाँ पे फाइनेंशियल एक्सप्रेस भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देख सकते हो कर्ब है। कर्ब का मतलब होता है बैन लगाना, पेटीएम पेमेंट bank के ऊपर लगा दिया गया और कस्टमर नहीं ऐड करेगा। इसका मतलब ये नहीं कि आ, इसका मतलब ये नहीं हुआ कि पेटीएम काम नहीं करेगा, काम तो करेगा लेकिन नए कस्टमर ऐड ऑन नहीं करेगा, पुराने वालों को ही लेके चलेगा। ठीक है, अंकित बोल रहे हैं सर अंग्रेजों से बदला लेके आना है। <laughs> मैं <laughs> सही है यार, चलिए ठीक है। सत्तर कंपनियों को फाइनलाइज किया गया है ऑटो कंपोनेंट के पीएलआई के लिए। इसके अलावा यहाँ पे बायजू के बारे में बताया गया है, ये भी पढ़ लेते हैं। बायजू ने देश का सबसे बड़ा स्टार्टअप बन चुका है, बाईस बिलियन डॉलर की कंपनी है जो कि बायजू बन चुकी है और एकमात्र ऐसा स्टार्टअप है टॉप फाइव में जो कि प्रॉफिटेबल है। और सबसे बड़ी बात है एजुकेशन का स्टार्टअप है, ठीक है। 800 मिलियन डॉलर का फंड अभी रेस किया, जिसमें से 400 मिलियन डॉलर तो रविचंद्रन ने खुद ने ही इन्वेस्ट कर दिए, खुद ने ही खुद की कंपनी में इन्वेस्ट कर दिए। ओके, इंडिया की सबसे बड़ी funded startup consumer internet segment बन चुका है। साढ़े चार बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट इन्होंने पिछले कुछ टाइम में अभी इक्विटी और डेप्थ फंड से उठाया है। आकाश कोचिंग इंस्टीट्यूट को भी एक बिलियन डॉलर के अंदर इन्होंने अक्वायर किया था अभी कुछ टाइम पहले। बहुत सारे हैं, ग्रेट लर्निंग है, ग्रेड अप है, बहुत सारे स्टार्टअप्स को इन्होंने अभी कुछ टाइम पहले ही अक्वायर किया है। हर महीने एक स्टार्टअप को ये अक्वायर करते रहते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये भी रिसेंटली है, देश की सबसे बड़ा स्टार्टअप है ये, बाईस बिलियन डॉलर के आसपास। चलो आगे बात करते हैं। लेकिन बायजू की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है कि वर्क कल्चर बहुत ज़्यादा डिस्टॉर्टिंग है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं जो कि है जे एन पी ए को लेकर। देखो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के बारे में सुना होगा ना आप सभी ने, तो ये प्राइवेटाइज हो रहा है दोस्तों आने वाले एक महीने के अंदर। तो Jawaharlal Nehru port authority J N P A plan कर रहा है कि वो प्राइवेटाइज कर देगा अपना जवाहरलाल नेहरू कंटेनर टर्मिनल, जिसको वो खुद ऑपरेट करता था, जिसको हम लोग बोलते हैं Jawaharlal Nehru port container terminal J N P C T. एक महीने के अंदर ये प्राइवेटाइज हो जाएगा। क्लियरेंस इसको मिनिस्ट्री ऑफ Defence से और होम से दोनों से मिल गई है। अब सबमिट ऑफ रिक्वेस्ट का प्रपोजल है जो कि अवेलेबल करवा देगा, ठीक है। चलिए, तो ये बात यहाँ पे बताई गई है। ये करा जा रहा है क्योंकि नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन को देखते हुए, नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के अंदर आपको बताया गया था कि भाई ऐसा स्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर प्राइवेट मॉडल के ऊपर आप बनाएंगे जिसमें काफ़ी प्रोडक्शन होगा, काफ़ी ग्रोथ होगी, ठीक है। वो अलग ही कहानी थी एक और। तो इसमें बारह जो हमारे ग्लोबल पोर्ट ऑपरेशन है, है ना, तो उसके अंदर इंटरेस्ट है जो कि दुनिया की बारह कंपनी ऐसी पोर्ट कंपनियां हैं जिन्होंने इंटरेस्ट दिखाया है, जिसके अंदर आपकी बहुत डीपी वर्ल्ड करके इंटरनेशनल कार्गो टर्मिनल है, अबू धाबी टर्मिनल है, अडानी पोर्ट है, जे एस डब्ल्यू इंफ्रास्ट्रक्चर है, काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनी है, ठीक है। जे एन पोर्ट इंडिया में पांच टर्मिनल में से एक ऑलरेडी ऑपरेट करता है और इसकी कैपेसिटी से अभी ये फिफ्टी परसेंट ही चल रहा है, क्योंकि अभी यहाँ पे जो इक्विपमेंट लगे हुए हैं ना वो काफ़ी पुराने लगे हुए हैं, इसलिए अपनी इफिशिएंसी से ये काम नहीं कर पा रहा है। चलिए, आप देख सकते हैं भारत के जो मेजर पोर्ट्स हैं जहाँ से हम लोग काम करते हैं वो है मुंद्रा, कांडला पोर्ट जामनगर में, मुंबई का हो गया जवाहरलाल नेहरू, मर्मगोवा गोवा वाला बेंगलुरु में है, कोची, टूटीकोरन, चेन्नई और विशाखापट्टनम, ये सारे आर्टिफिशियल पोर्ट्स आपने खुद ने बनाए हैं। पैरादीप हो गया उड़ीसा में, कोलकाता और हल्दिया, ये सारे के सारे हमारे मेजर पोर्ट्स हैं। ठीक है, हमारा 95% जो ट्रेड होता है ना वॉल्यूम का, वो समुद्र के थ्रू होता है और 70% वैल्यू, यानी कि अगर मैं ये बोलूँ कि 100 केजी अगर आप सामान इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हो, अगर मैं ये बात बोलूँ आपको कि 100 केजी, तो यानी कि 95 केजी जो आपका सामान आता और जाता है ना, वो कहाँ से आता है? शिपिंग से। तो आप सोचिए कितना इंपॉर्टेंट पार्ट है ये। और 100 रुपये की अगर बात करूँ कि अगर आप बिजनेस करते हैं तो 70 रुपये का जो बिजनेस है वो आपके शिपिंग के माध्यम से होता है। ओके, हमारे यहाँ पे 13 मेजर पोर्ट है और 200 के आसपास माइनर और इंटरमीडिएट पोर्ट है। 100% एफ डी आई अलाउ है। 10 ईयर का टैक्स हॉलीडे भी अवेलेबल करवा रखा है जो कि पोर्ट को चलाता है हमारे यहाँ पे। मेजर पोर्ट को सेंट्रल गवर्नमेंट चलाती है, इंटरनेशनल ट्रेड हैंडल करता है, 10 लाख से ज़्यादा का ट्रैफिक देखने को मिलता है। ठीक है, उसी प्रकार से जो माइनर पोर्ट होते हैं ये स्टेट गवर्नमेंट मैनेज करती है, कोस्टल और फिशिंग ट्रेड करती है और 10 लाख से कम का ट्रैफिक आपको देखने को मिलता है। अब ये सारे के सारे आपके महत्वपूर्ण पोर्ट हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, एग्जाम में सवाल बनता है। जैसे कि कोलकाता पोर्ट किसके नाम पर रखा गया था? श्याम प्रसाद मुखर्जी के। एकमात्र रिवराइन मेजर पोर्ट है देश का। पैरादीप की बात करें, ईस्ट के अंदर है। कोलकाता का न्यू मैंगलुरु जो है ना, वो आयरन ओर का एक्सपोर्ट करता है। विशाखापट्टनम वाला डीपेस्ट लैंड लॉक्ड है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट की बात करें, सबसे लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट है, बेस्ट माना जाता है ग्लोबल पोर्ट के लिए। मुंबई की बात करें, ओल्डेस्ट है और सबसे बड़ा है, सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला भी यही है दोस्तों, मुंबई वाला। कांडला पोर्ट की बात करें तो टाइडल पार्ट है, ऑयल, सॉल्ट, कॉटन ये कांडला के अंदर देखने को मिलता है। कोची पोर्ट की बात करें, ये नेचुरल गेटवे है, नेचुरल पोर्ट है, टी और ये सब आता है यहाँ पे। चेन्नई की बात करें तो हमारे ईस्ट के अंदर सबसे बड़ा है और सेकंड सबसे लार्जेस्ट भी है। टूटीकोरन का वी ओ चिदम्बरम पोर्ट इसका नाम रखा गया। एन्नौर पोर्ट जो है वो भारत का पहला कॉरपोरेट पोर्ट है और सबसे यंगेस्ट है पोर्ट ब्लेयर का, और आयरन और आपका मर्मगोवा वाले के अंदर देखने को मिलता है। तो ये सारे पोर्ट की जानकारी आपको होनी चाहिए, समझ गए। सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है नंबर वन, सेकंड नंबर पे गुजरात में है, फिर तमिलनाडु, फिर कर्नाटका में। सागरमाला प्रोजेक्ट के अंदर छः मेगा और पोर्ट है जो कि डेवलप किए जा रहे हैं।
चलिए 1954 हेग कन्वेंशन के बारे में बात करते हैं। देखिए यूनेस्को ने ना रिसेंटली ये बात बोली थी कि रशिया और यूक्रेन की वॉर के अंदर जो यूक्रेन के अंदर ऐसे मॉन्यूमेंट है, ऐसी बिल्डिंग है, उनको डैमेज है जो कि नहीं करना चाहिए। अगर डैमेज करेंगे तो इससे पूरी दुनिया का लॉस होगा। देखो किसी भी युद्ध के अंदर है ना, उस कोई भी बड़ा देश छोटे देश के कल्चर को डिस्ट्रॉय ना करे, इसका ध्यान रखा जाता है किसके अंदर, इस हेग कन्वेंशन के अंदर। समझ गए? यूक्रेन का अपना इतिहास है, यूक्रेन का अपना कल्चर है, बिल्डिंग्स है, मॉन्यूमेंट्स है, है ना, जो कि लोग आते हैं घूमने, उनको डिस्ट्रॉय नहीं करने के लिए दोस्तों ये हेग कन्वेंशन है जो कि साइन किया गया था। यूनेस्को चाहता है कि प्रोटेक्टिव मेजर अपनाए यूक्रेन के एंडेंजर्ड कल्चर हेरिटेज को बचाने को लेकर। ओके, तो पहले क्या हुआ था, एक शील्ड, ब्लू शील्ड एम्बलम बनाया गया था 1954 के हेग कन्वेंशन के अंदर। ये देखो यहाँ पे अभी दिखाता हूँ आपको, कहा गया इस तरीके का। ये ब्लू शील्ड एम्बलम क्या था, ऐसी बिल्डिंग के ऊपर इसको लगा दिया जाता था, यानी कि इसको प्रोटेक्ट करना है, इसको तोड़ना या उड़ाना नहीं है। लेकिन पता है क्या हुआ, कई बार इसका एक डिसएडवांटेज भी होता है। जिस देश को उसका कल्चर ही ख़त्म करना है वो चुन चुन के ऐसी बिल्डिंग को उड़ाना चालू कर देता है। <laughs> यानी कि जो काम करने के लिए मना किया था वो काम करने में आसानी है जो कि किसी कंट्री को हो जाती है। क्या हो गया, ये आगे कैसे नहीं जा रहा, हाँ ठीक है। तो हेग कन्वेंशन 1954 के अंदर साइन किया गया था, ओके, ताकि लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन जो कल्चर हेरिटेज का है उसको रोका जा सके। यूनेस्को के द्वारा किया गया था और पीस के तौर पे जो है वो देखा जाता है इसको कि कम से कम इस चीज़ को तो मैनेज करके रखे। तो आर्टिकल 6 है हेग कन्वेंशन का, तो उसमें कल्चर प्रॉपर्टी को जो है वो शील्ड करने के लिए बोला गया। ये एक non governmental non profit international organisation भी है जो कि इसको प्रोटेक्ट करने को लेकर काम करती है रेड क्रॉस के साथ में मिलकर। ठीक है, इसका फंक्शन यही है। ब्लू शील्ड ये एक नेटवर्क है कमिटीज़ का जो कि डेडिकेटेड इंडिविजुअल्स है जो कि पूरी दुनिया में प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं करते हैं कल्चर हेरिटेज को। ठीक है, चलिए यूनेस्को की बात करें, 1945 में शुरुआत हुई, पेरिस के अंदर हेडक्वार्टर, 193 मेंबर है, 11 एसोसिएट मेंबर है और यूएसए और इसराइल ने इसको क्विट कर दिया था 2019 के अंदर। इनके द्वारा कई सारे इनिशिएटिव लिए गए हैं जैसे कि man programme, man and biosphere programme, world heritage programme, global geo park और नेटवर्क ऑफ क्रिएटिव सिटीज़, ये सारे इनके द्वारा लॉन्च करे गए हैं।
ठीक है, चलिए कई सारी रिपोर्ट भी पब्लिश करी जाती है इनके द्वारा, जैसे कि UNESCO science report, global education monitoring report और state of the education report for India. ठीक है, चलिए ये सब जिसमें state of the education report में बताया भी गया था कि एक लाख स्कूल में हमारे सरकारी में उन्नीस बीस हज़ार स्कूल जो है ना, उनके अंदर तो रोड भी नहीं है जाने के लिए। दस हज़ार बीस हज़ार स्कूल के अंदर सिर्फ एक सिंगल टीचर है जो कि पढ़ा रहा है, एक ही टीचर है, सारे सब्जेक्ट पढ़ाता है। तो इस तरह के कई सारे डाटा बताया गया था। आगे बात करते हैं chemical weapon convention और बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन को लेकर। देखो भाई, रशिया ने ये बोला है कि यूक्रेन के अंदर है ना, एक वहाँ पर क्या है कि केमिकल वेपन बनाने की कई सारी लेबोरेटरीज हैं। ओके, तो उनको जो है वो क्या करना चाहिए, काम में नहीं लेना चाहिए यूक्रेन को। साथ में रशिया ने ये भी बोला है कि अमेरिका ने भी इसको काम में लिया है केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन को, है ना, और ये यूएसए की ही लेबोरेटरी जो कि यूक्रेन में काम कर रही है। हालाँकि यूएसए ने मना कर दिया इस बारे में, और रशिया को भी ये यूएसए बोल रहा है कि तुम भी जो है कभी भी केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन काम में नहीं लोगे इस your war के अंदर। क्यों नहीं लोगे? क्योंकि इसको लेकर भी एक कन्वेंशन है जो कि किया हुआ है। केमिकल वेपन ऐसे केमिकल्स होते हैं जो कि इंटेंशनली लोग, है ना, किसी गैस के माध्यम से, केमिकल के माध्यम से उस पूरे एरिया के अंदर ऐसी गैस केमिकल फैल जाते हैं जिससे वहाँ पे एक पत्ता क्या है, एक वहाँ पे एक कोई है ना छोटा सा बीज भी नहीं उग सकता। फिर वहाँ पे वहाँ पे लोगों की हालत ज-, बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो इसको लेकर केमिकल वेपन कन्वेंशन एक्ट 2000 जो है वो पास किया गया था, ताकि जितने भी लोगों के पास में केमिकल वेपन्स है उनको डिस्ट्रॉय कर दिया जाए। अ, इंडियन गवर्नमेंट भी दोस्तों इसकी मेंबर है और हम भी चाहते हैं कि प्रोहिबिशन हो केमिकल वेपन्स के। तो ये लोगों को मारने के लिए ही दोस्तों एक्चुअली केमिकल वेपन्स बनाए जाते हैं। जिन लोगों के ऊपर मिसाइल नहीं गिरी ना, वो भी केमिकल से दूर बैठे जो है इन्फेक्ट होके मर जाएंगे। 1980 में इसका नेगोशिएशन स्टार्ट हुआ था, 92-93 में जाके जो है वो इसको कन्वेंशन के ऊपर काम करना स्टार्ट हुआ। ठीक है, अभी दुनिया की 192 कंट्रीज इसकी पार्टीज है, 165 सिग्नेटरीज है, इंडिया भी इसका पार्ट है दोस्तों। ये डेवलपमेंट, प्रोडक्शन, एक्विजिशन और स्टॉक पाइलिंग यानी कि उसको भंडार करना, ये सब रोकता है केमिकल वेपन के। ठीक है, चलिए बायोलॉजिकल वेपन, ये माइक्रोबायोलॉजिकल एजेंट काम में लेते हैं। केमिकल वेपन तो केमिकल काम में लेगा, microbiological agent bacteria, virus, fungi, okay, जैसे कि ऐसे चीज़ें जो है बायोलॉजिकल वेपन में डाल के भेज दी जाती है, जो कि लोगों के ह्यूमन से ह्यूमन, एनिमल से एनिमल ट्रांसफ़र होती है और सबको तबाह कर देती है। सोचिए अगर कोविड नहीं होता और कल को कोई आदमी दुनिया में कोविड का वायरस डाल के, माइक्रोबियल एजेंट डाल के किसी पे हमला कर देता और उस पूरे देश में कोविड फैल जाता, है ना, तो एक देश तो कभी भी वैक्सीन बना भी नहीं पाता जब तक तो उसकी पूरी पॉपुलेशन सिमट जाती, तो कितना बड़ा नुकसान हो सकता था। ठीक है, चलिए तो ठीक है, एक बच्चा पूछ रहा है कि यूएसए और इसराइल ने यूनेस्को को क्यों छोड़ा। तो देखो जिज्ञासा, यूएसए का ये कहना था और इसराइल का ये कहना था कि पैलेस्टीन के कोई भी जो मॉन्यूमेंट्स हैं उनको आप रिकग्नाइज मत करो यूनेस्को सिटीज़ में, यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में, लेकिन यूनेस्को करता है, पैलेस्टीन के भी किया उसने। और फिर इनका इल्ज़ाम ये था यूएसए इसराइल का कि ये आ, जो पैलेस्टीन का जो एले है जैसे कि चाइना, रशिया, उनको सपोर्ट कर रहा है, इस वजह से उन्होंने विड्रॉ कर लिया था। तो 1925 में जेनेवा प्रोटोकॉल हुआ था जहाँ पे बायोलॉजिकल वेपन को बैन किया गया। इंडिया ने 1950 में इसको रेक्टिफाई किया था। ठीक है, चलिए ये मैं आपको बता ही चुका हूँ। आगे बात करते हैं presentation of women in judiciary. आप सभी को मालूम ही है दोस्तों, जुडिशरी में महिलाओं की भागीदारी बहुत ही कम है। इसको लेकर काफ़ी सीरियस कंसर्न है जो कि हमारे सीजीआई के द्वारा बताया गया है, दिखाया गया है। उन्होंने कहा है कि हमारे महिलाओं का पार्टिसिपेशन ज़्यादा होना चाहिए जुडिशरी में। अभी दोस्तों बहुत कमी है हाई कोर्ट के अंदर। ये बात इंटरनेशनल वुमेन डे जो है उस दिन बोली गई थी वैसे, ठीक है। International day of the women जज वैसे 10 march को आता है, वैसे तो 8 march को आता है इंटरनेशनल वुमेन डे, लेकिन जज की जब मैं बात करता हूँ तो ये 8 march को आता है। तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का रेजोल्यूशन था 75 टू 74, ठीक है। तो 10 march को तब बनाया गया international day of the women जजेस 2021 के अंदर। तो इसमें बोला गया कि लोगों को क्या करना चाहिए, वुमेन जजेस को बढ़ावा देना चाहिए। इसको कतर के द्वारा इसकी शुरुआत है जो कि करी गई थी, है ना। महिला जजेस का कंट्रीब्यूशन होता है, उनका एफर्ट होता है, वो महिलाओं को लेकर अच्छे राइट्स जो है, अच्छे फैसले जो है वो सुना सकती हैं, इंस्पायर कर सकती है और महिलाओं को आगे आने को लेकर। जेंडर न्यूट्रल रहने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा हो जाती है जब पार्टिसिपेशन दोनों ही पक्षों का ज़्यादा होता है। समझ गए मेरी बात, ठीक है। तो यूएन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है उसके भी गोल 5 के अंदर है जेंडर इक्वालिटी के बारे में भी। तो आप देखोगे अगर हमारे यहाँ पे दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के अंदर मात्र और मात्र 11 परसेंटेज, ठीक है, का महिला जजेस है। 33 में से आज के टाइम पे सिर्फ 4 ही महिला हैं जो कि हमारे यहाँ पे जज है। महिला लॉयर की भी स्थिति अच्छी नहीं है। टोटल हमारे देश में 17 लाख वकील है, जिसमें से 15% ही दोस्तों सिर्फ महिलाएं हैं, जबकि पॉपुलेशन तो 50% से भी ज़्यादा हो गई आज के टाइम पे, है ना। 1000 पुरुषों पे 1020 महिला हो चुकी है। इसके कारण क्या क्या है? एक तो सोसाइटी में पैट्रियार्की बहुत ज़्यादा है। अगर आप नॉर्थ इंडिया को देखोगे ज़्यादातर और साउथ इंडिया में देखोगे तो साउथ इंडिया में कल्चर मैट्रियार्की देखने को मिलता है, महिलाओं की जो है डिसीजन ज़्यादा चलते हैं। लेकिन मेजर पॉपुलेशन जो देश की है वो नॉर्थ इंडिया के अंदर है। यहाँ पे दोस्तों पैट्रियार्की चलती है, यानी कि जो है मेल जो है वो डोमिनेट करते हैं। आपने भी देखा होगा आपके घर में फादर ने, आपके पापा ने कुछ बोल दिया भाई ऐसा करना है, तो उसका मतलब फिर वैसा ही होएगा। लेकिन साउथ इंडिया में उल्टा होता है, वहाँ पे मैट्रियार्कल सोसाइटी चलती है राइट फ्रॉम द 2000 साल से ही, शुरुआत से ही ऐसा होता हुआ आया है, ठीक है, इस तरीके से। चलिए, तो एक कारण ये भी है पैट्रियार्की सोसाइटी में ज़्यादा है, इसकी वजह से भी दोस्तों महिलाओं को अधिकार जो है उनके नहीं मिलते हैं, है ना। चलिए, हरेसमेंट बहुत होता है, लैक ऑफ रिस्पेक्ट है मेंबर्स के लिए, है ना, उनका ओपिनियन जो है वो मैटर नहीं कर पाता ज़्यादा, ठीक है। चलिए, इसके अलावा कॉलेजियम सिस्टम जो है उसकी फंक्शनिंग की भी एक प्रॉब्लम है, क्योंकि मोर वुमेन जो है वो लोअर जुडिशरी के अंदर एंट्री लेवल पे तो आती है, लेकिन रिक्रूटमेंट जो होता है वो एंट्रेंस के थ्रू होता है। दूसरा, जो सीनियर होता है वही ऊपर की तरफ जो है वो ज़्यादा जाता है, तो ज़्यादा मेल होंगे तो ज़्यादा ऊपर जाएंगे, पॉलिसीज़ भी फिर वैसे ही बनेगी, ये वाली बात है। तो रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने है ना 192 कैंडिडेट को हाई कोर्ट के लिए भेजा, जिसमें से सिर्फ 19% ही महिलाएं थी, ठीक है। चलिए, तो और 37 में से सिर्फ अभी 17 ही महिलाएं हैं जो कि अपॉइंट करी गई हैं। अगर सिग्निफिकेंस क्या है दोस्तों, अगर हाई वुमेन रिप्रेजेंटेशन होगा कोर्ट के अंदर तो, तो क्या होगा, महिलाओं को जस्टिस ज़्यादा मिलेगा, पहली बात तो, ठीक है। और दूसरी बात, ट्रांसजेंडर जो है उनको भी राइट्स मिलने के चांसेस काफ़ी अच्छे रहेंगे। इसके अलावा डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू है जो है वो आपको देखने को मिलेगा, डिफरेंट रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी, जुडिशियल रीजनिंग बढ़ जाएगी और केसेस के आंसर जो है वो ज़्यादा बेहतर देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए, तो आने वाले दिनों के अंदर अगर ऐसा होता है तो हमारे समाज के लिए हमारे बिहेवियर चेंज, इंस्टीट्यूशन चेंज, ये काफ़ी ज़्यादा जो है वो देखने को मिलेगा, है ना। चलिए, और ये ज़रूरत है आज के हमारे समाज की कि हम लोग करेक्ट करें पैट्रियार्कल माइंडसेट को। ये ज़रूरी नहीं है कि जो आप बोले वो बिल्कुल ही सही हो और आप हमेशा उसको इम्प्लीमेंट ही करना है। आपको दोनों पक्ष का जो है वो राय लेनी चाहिए और उसके बाद जो भी बेस्ट डिसीजन है वो लेना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं एमएसएमई इनोवेटिव स्कीम को लेकर। तो रिसेंटली एमएसएमई ने एक इनोवेटिव स्कीम लॉन्च करी है, इसका नाम है एमएसएमई आईडीईए हैकथॉन 2022। एक बार वीडियो को शेयर कर देना गाइज, काफ़ी बच्चों को पता नहीं है क्लास के बारे में, एक बार वीडियो को शेयर कर देना। चलिए ठीक है, तो रिसेंटली डिज़ाइन करना, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में बताना, ये सब एमएसएमई के लिए लॉन्च किया गया है। एक करोड़ रुपए दिए जाएंगे अगर आपका आइडिया अच्छा है, डिज़ाइन अच्छा है, पेटेंट अगर आपके पास में तो है ना, यहाँ पे फंडिंग की सुविधा अवेलेबल करवाई जाएगी। सिडबी है जो कि इसको मैनेज करेगा, जो कि 1990 के अंदर बनाया गया था, ठीक है। इंक्यूबेशन के अंदर क्या होगा, इंक्यूबेशन के अंदर क्या होगा कि आपको फंडिंग तो मिलेगी लेकिन इसके अलावा सपोर्ट भी मिलेगा पूरा, ओके। और 15 लाख रुपए आइडिया के लिए, दस एक करोड़ रुपए अगर आपका प्लांट है, मशीनरी है, तो उसके अंदर आपको एक करोड़ रुपए तक की हेल्प है जो कि सिडबी देगा। सिडबी की बात करें, हेडक्वार्टर कहाँ पर है, लखनऊ के अंदर है। और रमन साहब है, रमन, जो कि अभी सिडबी के हेड बने हुए हैं। ठीक है, मुद्रा bank भी सिडबी के अंडर में ही आता है, है ना। चलिए, अगर आप देखें एमएसएमई का क्राइटेरिया क्या है, तो पहले तो सर्विस सेक्टर और मशीनरी का अलग था, लेकिन अभी एक ही हो चुका है। माइक्रो इंडस्ट्री वो होती है जिसमें आपका इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से कम और टर्नओवर पाँच करोड़ से कम का होता है, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो चाहे वो सर्विस इंडस्ट्री हो। स्मॉल इंडस्ट्री वो होती है जिसमें टर्नओवर दस करोड़ से कम और इन्वेस्टमेंट दस करोड़ से कम और टर्नओवर पचास करोड़ से कम होता है। मीडियम की बात करें तो बीस करोड़ से कम का इन्वेस्टमेंट और सौ करोड़ से कम का टर्नओवर। ठीक है, इस तरीके से क्राइटेरिया होने के ऊपर आपका एमएसएमई कहलाता है। कई सारी योजनाएं पहले भी लॉन्च करी गई है, जैसे कि प्रधानमंत्री employment generation programme, traditional industry को लेकर सफूर्ति, वैसे इंस्पायर करके एक और लॉन्च करा गया था गाँव के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने को लेकर। ठीक है, आगे बात करते हैं न्यूक्लियर वेस्ट फैसिलिटी को लेकर, जो कि कुंदाकुलम के अंदर है। देखो, कुंदाकुलम के अंदर काफ़ी प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है रिसेंटली वहाँ की विलेज पंचायत के द्वारा, क्योंकि वो नहीं चाहते कि वहाँ पे एक अवे फ्रॉम रिएक्टर फैसिलिटी है जो कि बने। अवे फ्रॉम द रिएक्टर क्या होता है कि रिएक्टर को थोड़ा सा दूर लगाया जाता है न्यूक्लियर वेस्ट की को स्टोर करने के लिए, समझ गए, न्यूक्लियर वेस्ट को स्टोर करने के लिए लगाया जाता है। तो ये कुंदाकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट से थोड़ा दूर लगाया जाएगा, समझ गए मेरी बात। चलिए, तो ये वाली बात है। और तमिलनाडु गवर्नमेंट चाहती है कि ये वहीं पे ही लगाया जाए, है ना। तो गांव के लोगों का कहना है कि यहाँ पे रेडियो एक्टिव पोल्यूशन जो है वो ज़्यादा होगा और उनका जो ग्राउंड वाटर है वो भी ख़राब हो जाएगा और उनके पानी में और इरिगेशन के अंदर काफ़ी समस्या हो जाएगी अगर ये प्लांट इस जगह पे ऊपर लगता है तो। हम बात कर रहे हैं तमिलनाडु के कुंदाकुलम के अंदर, है ना। 2004 में सुनामी के टाइम पे भी काफ़ी हिट हुआ था ये। चलिए, यहाँ पे आप देख सकते हो दो प्रकार के न्यूक्लियर पावर प्लांट फैसिलिटी देखने को मिलती है। एक तो फैसिलिटी होती है जो कि न्यूक्लियर रिएक्टर में बिल्डिंग में बनाते हैं, उसको तो बोलते हैं स्पेंड फ्यूल स्टोरेज पूल। एक होता है जी रिएक्टर से दूर लगाया जाता है, समझ गए, थोड़ा सा दूर, प्लांट का प्रीमिसेस ही होता है लेकिन थोड़ा सा दूर लगाया जाता है, उसको अपन बोलते हैं ए एफ आर, समझ गए, अवे फ्रॉम रिएक्टर। ठीक है, चलिए, ताकि उसको कूल डाउन जो है वो रखने में दिक्कत नहीं आए, इसलिए इसको थोड़ा सा दूर लगाया जाता है। तो रिएक्टर वन और टू है कुंदाकुलम के, उनकी स्टोरेज के लिए ये इसको बनाया जा रहा है। ठीक है गाइज, हालांकि ए एफ आर जो आपके रावत भाटा में भी काम कर रहा है, तारापुर में भी काम कर रहा है, लेकिन ये हर जगह का अपनी अपनी प्रॉब्लम्स होती है, तो वो यहाँ पे देखने को मिली है।
रेडियो एक्टिविटी के लेवल की बात करें तो ये स्पॉन्टेनियस इमिशन होते हैं पार्टिकल्स के, वेव्स के। जब आपके न्यूक्लियस अनस्टेबल हो जाता है तो उसमें से रेडिएशंस निकलती है, alpha beta gamma. Alpha positively charge होती है, बीटा नेगेटिवली चार्ज होती है, गामा न्यूट्रल होती है, और सबके अपने अपने इफेक्ट होते हैं। समझ गए मेरी बात? जैसे कि आपके यूरेनियम मिलता है, थोरियम मिलता है, है ना, ये रेडियो एक्टिव मटेरियल्स हैं जिनके, जिसके अंदर काफ़ी कंटेमिनेटेड वाटर रिसोर्सेज के अंदर ये आपको देखने को मिलता है। अगर थोड़ा भी रेडिएशन आपको मिलता है ना तो उससे भी काफ़ी हार्मफुल है जो कि हमारी हेल्थ को होता है। और रेडियो एक्टिविटी को मेजर कैसे करते हैं? ओके, इन क्यूरी के अंदर या फिर बैक्यूरियल के अंदर, ये ध्यान रखिएगा, पेपर में सवाल बनता है। ठीक है, चलिए आप देख सकते हो रेडिएशन सिंड्रोम होता है, वाटर के, फूड के, इनकी प्रॉब्लम होती है। ह्यूमन साइकोलॉजी में चेंजेस आ जाते हैं, leukaemia, cancer, genetic mutation, cataract, ये सारे डिजीज हो जाते हैं। आपके जीन्स में म्यूटेशन भी हो जाता है। ओके, सेल्स के अंदर, स्पर्म सेल के अंदर भी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है और हेरिडेटरी डिसऑर्डर्स देखने को मिलते हैं अगर आपके रेडियो एक्टिव पोल्यूशन का लेवल बढ़ गया है तो। आगे बात करते हैं न्यू न्यूक्लियर क्रेटर को लेकर। देखो रिसेंटली क्या हुआ कि जो कचरा होता है ना हमारे स्पेस के अंदर, है ना, जो अपने सैटेलाइट का, वो मून के सतह के ऊपर, चांद के ऊपर ऐसा जाके टकराया कि वहां पे खड्डा हो गया बहुत बड़ा। खड्डा भी बहुत बड़ा खड्डा है, 65 फीट का खड्डा हुआ है। और ये स्पेस कौन सी सैटेलाइट थी? ये चाइना के द्वारा भेजी गई थी, चैंग फाइव टी वन, एक लूनर मिशन था चाइना का। तो इसका जो कचरा था सैटेलाइट का, वो दोस्तों मून के ऊपर खड्डा कर दिया इसने। और ये पहला रिकॉर्डेड अनइंटेंशनल केस है स्पेस जंक का जिसने मून को हिट किया है। हमारे अर्थ के ऊपर भी बहुत सारे एस्ट्रॉयड आते हैं, हिट करते हैं, लेकिन हमें इतना नुकसान नहीं पहुंचाया उसने, इतना बड़ा खड्डा नहीं किया जितना मून के ऊपर खड्डा कर दिया। मतलब चाइना वालों ने मून को भी नहीं छोड़ा। मतलब यार कोरोना तो पूरी दुनिया में इनके यहाँ से आया ही आया, लेकिन अब ये वहाँ पर भी खड्डा कर दिया इन्होंने। ठीक है, एक अर्थ ऑब्जर्वेशन टेलीस्कोप है प्रोजेक्ट प्लूटो, उससे इसके बारे में जानकारी है जो कि मिली है। प्रोजेक्ट प्लूटो का काम ही यही है कि नियर अर्थ के ऑब्जेक्ट के बारे में स्टडी करना और उनके बारे में बताना। ये गाइड नाम का एक सॉफ्टवेयर है जो कि काम में लेते हैं। ठीक है, चलिए हमारे 20,000 किलोमीटर के सरफेस के अंदर काफ़ी सारे कचरा है जो कि घूमता है, है ना, और इसको, इसको कैसलर सिंड्रोम भी कहते हैं। कैसलर सिंड्रोम ये फ्री फ्लोटिंग स्पेस का कचरा है जो कि काफ़ी नुकसान पहुंचाता है हमारे ऊपर के आस, हमारे एस्ट्रॉयड को भी, सॉरी हमारे एस्ट्रोनॉट्स को, हमारे बाकी सैटेलाइट्स को, ओके, बाकी चीज़ों को काफ़ी नुकसान है जो कि पहुंचाता है।
चलिए ठीक है, वैसे जो ऑलरेडी मून के ऊपर खड्डे बहुत ज़्यादा हैं, है ना, हमारे यहाँ पर भी खड्डे होते हैं वॉल्केनो की वजह से, क्रेटर की वजह से, लेकिन वहाँ पर भी होते हैं। और सबसे ज़्यादा जो बड़ा खड्डा है मून का उसको बोलते हैं साउथ पोल के अंदर है एटकिन बेसिन। ये सबसे बड़ा खड्डा है दोस्तों जो कि मून के ऊपर देखने को मिलता है। मून के ऊपर भी एस्ट्रॉयड आते रहते हैं, कोमेट्स आते रहते हैं, खड्डे करते रहते हैं, लेकिन इस तरीके से स्पेस का कचरा सिख, ठीक है, वो अटैक करना बहुत ही बड़ी बात है। मून के ऊपर एक और है, मित्रा क्रेटर भी है। मित्रों, मित्रों नहीं है, मित्रा है, ओके, जो कि भारतीय रेडियो फिजिसिस्ट थे शिशिर कुमार मित्रा, उनके नाम के ऊपर एक खड्डे का नाम है जो कि रखा गया क्योंकि इन्होंने इसकी डिस्कवरी है जो कि करी थी। समझ गए? चलिए ठीक है, ये देख सकते हो बहुत सारे खड्डे हैं चांद के ऊपर। जो दाग बोलते हैं ना हम, दाग है, तो दाग एक्चुअली के अंदर खड्डे का रोल बहुत बड़ा प्ले करता है। वो वो खड्डे बहुत सारे हैं वो एक्चुअली के अंदर, ठीक है। ये देख सकते हो आप बहुत सारे खड्डे हैं, ये देखिए यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, ये ये ये। चलिए ठीक है, ठीक है, आगे बात करते हैं करंट अफेयर शॉर्ट्स के बारे में। इंडिया का first fully owned women industrial park है जो कि हैदराबाद में ओपन हुआ है फिक्की के द्वारा। हंगरी ने दोस्तों पहली फीमेल प्रेसिडेंट बनाई है, कैटलिन इनका नाम है, कैटलिन नोवाक, ये आपको ध्यान रखना है। आरबीआई ने national bank for financing infrastructure and development N A F N A B F I D okay announce किया है। उसको भी रेगुलेट और सुपरवाइज किया जाएगा ऑल इंडियन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के द्वारा। वोकैबुलरीज की बात करें, पहला है एटिपिकल, जिसका मतलब है जो नॉर्मल नहीं होता है। स्लीजी का मतलब है लो क्वालिटी। डिस्ट्रक्टिव का मतलब है किसी को बहुत ज़्यादा उथल पुथल मचा देना। डिप्राइव्ड का मतलब है जो चीज़ें नहीं मिलती, जैसे कि आप खाना वेस्ट करते हो और कई लोगों को नहीं मिलता तो वो लोग डिप्राइव्ड है। और सेपरेट का मतलब है कोई चीज़ ख़राब हो जाना। फन फैक्ट की बात करें तो जर्मन चॉकलेट के बारे में सुना होगा कभी आपने, तो दोस्तों जर्मन चॉकलेट है ना, वो जर्मनी में बनती है, इसके वजह से उसका नाम जर्मन चॉकलेट नहीं है। एक जर्मन करके पर्सन थे, उन्होंने इस चॉकलेट को बनाया था, इसलिए उसका नाम जर्मन चॉकलेट है। एक्चुअली में जर्मन चॉकलेट काफ़ी फेमस है दोस्तों, ठीक है। अगर आप जॉब करते हैं, एक बच्चे को एजुकेट कर सकते हैं, तो पाँच सौ रुपये पर मंथ में हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन लेकर यहाँ से एक बच्चे की एजुकेशन आप स्पॉन्सर कर सकते हैं और उसको मदद कर सकते हैं। साथ में अनअकैडमी में इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं। आप रेफरल कोड BHU10 या भुवनेश टेन यूज़ करके टेन परसेंट ऑफ और जो भी लेटेस्ट ऑफर है वो ले सकते हैं। UPSC, PCS, defence, banking, आपको ऐप डाउनलोड करके मोबाइल नंबर डालना है और आपको यहाँ पे फोर्टी प्लस एग्ज़ाम जो है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। प्लस में जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन में बारह या चौबीस मंथ पे, और आप यहाँ पे BHU10 लगा सकते हैं, ठीक है। आज का पहला सवाल है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसमें से कौन सा टेम्पल या जगह इंक्लूड नहीं है?
वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिजर्व यूरेनियम का कहाँ पर है? सेलिन वन ऑर्बिटल मिशन कौन से कंट्री का है? कौन सा इसमें से करेक्टली मैच है? तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं वापस से कल। Thank you everyone, good bye. Thank you. अभी गुड नाइट मेरी तरफ से और आपके लिए वहाँ पे गुड गुड मॉर्निंग।